हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो भी पहली बार वीडियो देख रहे हैं, नए हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को और पसंद आता है तो लाइक करें और बेल आइकॉन पर प्रेस नोटिफिकेशन के लिए जरूर कर दें। दोस्तों, सतयुग में श्री रामचंद्र जी ने सीता जी से कहा था कि एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब हंस दाना चुगेगा और कौआ मोती खाएगा। दोस्तों, आज ऐसी ही कुछ कंडीशन मध्य प्रदेश में ही नहीं बल्कि पूरे भारत देश में होने आ गई है और इस कंडीशन में सबसे ज़्यादा यदि मानसिक पीड़ा संवेदना सहन की है तो वो की है मध्य प्रदेश के शिक्षित युवाओं ने, जिन्हें हम भारत का, इस प्रदेश का, इस देश का, इस राष्ट्र का भविष्य कहते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं विश्वविद्यालय या जो प्रोफेसर्स हैं, पीएचडी डिग्री डिग्रीधारी हैं, उनसे संबंधित कि किस प्रकार से उच्च शिक्षा मंत्री द्वारा उनको बरगलाया गया, किस प्रकार से झूठे आश्वासन दिए गए, लेकिन अभी तक इतने समय के बाद में आंदोलन करने के बाद में उनकी भी ज्वाइनिंग की कोई प्रोसेस आगे बढ़ती हुई दिखाई नहीं दे रही है। वैसे तो सभी वर्ग, चाहे वो शिक्षक भर्ती से संबंधित हो, चाहे वो कांस्टेबल से, पुलिस भर्ती से, किसी से भी संबंधित हो, काफ़ी कुछ फ्रॉड निकल करके सामने आ रहे हैं, काफ़ी कुछ अप्रिय घटनाएँ दिखाई दे रही हैं। तो दोस्तों, इन अप्रिय घटनाओं के बाद में यदि हम बात कर लें तो अभी हाल ही में विक्रम विश्वविद्यालय में दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया, लेकिन ये दीक्षांत समारोह बिल्कुल फीका ही प्रतीत होता है, क्योंकि जो डिग्रीधारी हैं उन्होंने इसको बहिष्कृत करने का निर्णय लिया था कि भाई हमें आप डिग्रियां दे रहे हो इतनी सारी, लेकिन उसके साथ में कुछ नौकरी की गारंटी भी तो दो। लेकिन उच्च शिक्षा मंत्री द्वारा इस संबंध में कोई भी जवाब नहीं दिया गया। तो दोस्तों, आइए हम बात करते हैं कि आखिर क्या है ये मामला उच्च शिक्षा विभाग में, और ये सभी को जानना जरूरी है क्योंकि अंततः तो शिक्षा विभाग और फिर उच्च शिक्षा विभाग नौकरी तो सभी जगह लेना है और सभी की कामोबेश कंडीशन एक जैसी है। तो आइए दोस्तों, देख सकते हैं आपके ये आपको दिख रहा होगा ये वीडियोस में भी कि ये दीक्षांत समारोह चल रहा है, जहां पर डिग्रियां बांटी जा रही हैं, स्वागत सम्मान किया जा रहा है विद्यार्थियों का, स्टूडेंट्स का। लेकिन बाद में कामोबेश उनकी भी स्थिति वही होना है कि डिग्री ले जाओ लेकिन नौकरी का कोई गारंटी नहीं है। तो दोस्तों, ऐसे ही एक न्यूज़ है जो कि मैं आप लोगों को बता दूं कि अभी हाल ही में ये पेपर की कटिंग दिखाई दे रही है, इसमें उसकी बहिष्कार के बारे में बात की गई है। तो थोड़ा सा आप इसको समझ लें कि इसमें क्या है। चलिए देखते हैं इसके अंदर। देखिए दोस्तों, इसमें आप देख पा रहे हैं कि एक सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर रामनाथ सिंह राठौर ने आरोप लगाया कि विश्वविद्यालयों द्वारा हर साल पीएचडी की डिग्री वितरित की जाती है, लेकिन विद्वानों को नौकरी नहीं दी जाती है। सभी पीएचडी डिग्री धारकों ने राज्य सरकार से डिग्री के साथ नौकरी देने का अनुरोध किया है। शनिवार को दीक्षांत समारोह में विश्वविद्यालय के कुछ शीर्ष धारक अवसरों की कमी को देखते हुए डिग्री का बहिष्कार कर रहे हैं और अन्य डिग्री प्राप्तकर्ताओं से बहिष्कार में शामिल होने की अपील कर रहे हैं ताकि सरकार नींद से जागे। उन्होंने बताया कि डॉक्टर राठौर ने कहा है कि उच्च शिक्षा मंत्री ने तीन वर्षों में विभाग में लगभग बारह हजार रिक्त पदों को भरने का आश्वासन दिया था। राज्य में काम कर रहे 3500 से अधिक अतिथि विद्वानों और दूसरी ओर नेट, एसईटी, पीएचडी धारकों की संख्या जो कि बेरोजगार है लगभग चार हजार है। उनके द्वारा कुल सात हजार पद भरे जाएंगे और अभी भी चार हजार पाँच सौ पद खाली रहेंगे। यदि राज्य सरकार चाहती है तो यूजीसी नियमन 2018 के अनुसार या पीएससी के माध्यम से नियमित पदों को मंजूरी दे सकती है। यदि रिक्त पदों को पीएससी के माध्यम से भरा जाता है तो अन्य राज्यों के उम्मीदवारों का कोटा दिया किया जा सकता है। कोटा और आयु सीमा तय करके राज्य के लोगों को अधिक से अधिक अवसर प्रदान किए जा सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो है बहिष्कार किया गया है कि काफ़ी समय से उच्च शिक्षा मंत्री कहते आ रहे हैं कि भाई नियुक्ति कर रहे हैं, कर रहे हैं, और इन्होंने भी काफ़ी कुछ आंदोलन किए थे, हमने देखा भी था, मुंडन वगैरह था, सभी कुछ था, लेकिन उसके बाद भी कोई सुनवाई नहीं हुई। तो अब ये दीक्षांत समारोह का बहिष्कार किया गया है। तो दोस्तों, कामोवेश मध्य प्रदेश में ही नहीं पूरे देश में भी ऐसी स्थिति चल रही है कि बेरोजगारी फैली हुई है। लेकिन मध्य प्रदेश के अलावा यदि हम दूसरे राज्य देखें, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, तो वहाँ पर काफ़ी कुछ नौकरियाँ दे दी गई हैं कोरोना के बाद भी। लेकिन मामा जी की नींद कब खुलेगी ये तो पता नहीं। और अब आगे मध्य प्रदेश के युवा क्या करते हैं, किस प्रकार से आंदोलनरत होते हैं इस बेरोजगारी के खिलाफ में और अब इस भ्रष्टाचार के खिलाफ में, जो कि अभी हमने व्यापम के घोटाले में भी देखा, तो इतनी सारी चीज़ें एक साथ आ गई हैं कि काफ़ी मानसिक प्रताड़ित हैं और काफ़ी परेशान हैं। लेकिन हमको होश बना के रखना है और धैर्य से सब काम करना है, किसी भी प्रकार से कोई गलत कदम नहीं उठाना है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ में नई लेटेस्ट अपडेट जानकारी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को, पसंद आता है तो लाइक करें। धन्यवाद, जय हिंद।